मावा ने हरासा होकर दरवाज़ा पीट डाला था, लेकिन जल्द ही इसे एहसास हो गया कि कोई भी कोशिश बेकार रहेगी। दरवाजे को बाहर से बंद किया गया था और इस काम में इतनी एहतियात से काम लिया गया था कि दरवाजे के नज़दीक बैठे होने के बावजूद वो कुंडी लगने की आवाज़ नहीं सुन सकी थी। कुछ देर दरवाजे को बजाने और मदद के लिए पुकारने के बाद वो थक कर और कदरे मायूस होकर बैठ गई। तस्नीम का बाप दोबारा गहरी नींद में जा चुका था, क्योंकि अगर वो जाग भी रहा होता तो भी कोई ख़ास फ़ायदा ना होता, क्योंकि वो तो मावा से भी ज़्यादा बेबस था। वहाँ बैठकर मावा को अपनी हिमाकत और उलझी हुई ज़िंदगी का एहसास अज़सर नू हुआ था। अभी वो उन्हीं सोचों में उलझी हुई थी कि मुअम्मा दरवाजे की दूसरी तरफ से खटके का एहसास हुआ। मावा सरस से दरवाजे की तरफ लपकी। दरवाज़ा खुला और जो चेहरा इसे दिखाई दिया वो जलाल का था। चलो। इससे कबल कि वो सूरत हाल का तअय्युन कर पाती, जलाल ने इस पर एक नज़र डालने के बाद कहा था। साथ ही वो आगे बढ़ गया था। जलाल, मावा ने इसे बेसाख्ता पुकारा था। जलाल प्लीज़ मेरी बात सुनो। मावा दो कदम इसकी तरफ आई थी। शायद बात करने के लिए इससे अच्छा मौका इसे दोबारा ना मिल पाता, लेकिन इसकी आवाज़ पर रुकने के बजाय जलाल आगे बढ़ता रहा था, यहाँ तक कि वो दोनों हवेली के मरकज़ी हिस्से के करीब पहुँच गए। रुको जलाल, तुम मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? मावा ने सामने आकर इसका रास्ता रोका था। तुम्हारी ज़रूरी बातें मैं फिर किसी वक्त भी सुन सकता हूँ, जलाल ने झुंझला कर कहा था। अगर बीजान को अभी खबर मिल गई कि मैंने तुम्हें इस कोठरी से आज़ाद करवा लिया है तो वो फिर तुम्हें वहीं पहुँचा देंगी और मैं कुछ भी नहीं कर सकूँगा, और इसके बाद तुम्हारा वही हशर होगा जो तस्नीम के बाप का हो रहा है। जलाल ने कुछ लम्हों का तवक्कुफ़ किया था। मावा की आंखें कुछ फैल सी गई थीं। वो चश्मे तसव्वुर से ख़ुद को इस चारपाई पर बेयार व मददगार लेटा हुआ देख रही थी जो तस्नीम के बाप के लिए मखसूस थी। इससे पहले कि कोई आ जाए हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए, जलाल ने कहा था। मावा ने बिना सोचे समझे इसकी तकलीद की। हवेली के दो चार राहदारियाँ मुड़ने के बाद जलाल इसे एक कमरे में ले आया था। जब तक मैं वापस ना आऊँ इस कमरे से बाहर निकलने की हिमाकत मत करना। लेकिन जलाल, मावा ने कहना चाहा, मगर जलाल जल्दी में था। फिर बात करेंगे मावा, अभी मैं जल्दी में हूँ, तुम प्लीज़ बाहर ना निकलना। वो बाहर निकलना निकलता चला गया। मावा ने लॉक लगने की आवाज़ सुनी थी, फिर वो गिरने के से अंदाज में सोफे पर बैठ गई। एक कमरे से निकल कर वो दूसरे कमरे में कैद कर दी गई थी और ऐसा क्यों हुआ था वो ये भी नहीं जानती थी। सिर्फ वजूहात के मुताल्लिक़ कयास आराई कर सकती थी।
सो कर रही थी क्योंकि इसके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था। शब्बी हॉस्पिटल के कॉरिडोर में खड़ा था जब उसने अपने मोबाइल फ़ोन पर जन्नत बेगम की कॉल रिसीव की। शब्बी, वापस कब आ रहे हो? मैं जिस काम के लिए आया था वो अभी पूरा नहीं हुआ। शब्बी ने कुछ देर सोचने के बाद कहा था। इसकी नज़रें इस दरवाजे पर मरकूज़ थीं जहाँ वलीद को रखा गया था। अभी कुछ देर पहले इसकी मुलाकात एनिया से हुई थी। उसने शब्बी का शुक्रिया अदा किया था कि वो बर वक्त न सिर्फ वलीद को हॉस्पिटल ले आया था बल्कि इन्हें इतला भी दे दी थी। जाने हसन ने अलबत्ता ऐसी कोई ज़हमत गवारा ना की थी। मैं जिस काम के सिलसिले में आया था वो अभी पूरा नहीं हुआ बीजान, शायद दो तीन दिन मज़ीद रुकूं, शब्बी ने कहा था। क्या कोई बहुत ज़रूरी काम है? जन्नत बेगम ने पूछा। नहीं, कोई इतना ख़ास भी नहीं। शब्बी को जन्नत बेगम के अंदाज में कुछ ख़ास बात का एहसास हुआ था। ठीक है, फिर तुम वापस आ जाओ। खैरियत तो है ना बीजान? हाँ खैरियत है, लेकिन हवेली में तुम्हारी ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए मैं चाहती हूँ तुम अभी वापस आ जाओ। जन्नत बेगम ने हुक्मिया अंदाज में कहा था। मैं अभी नहीं आ सकूँगा बीजान, अभी काम बाकी है, शब्बी ने कहा था। काम फिर कभी कर लेना, मैंने कहा ना यहाँ तुम्हारी मौजूदगी ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अच्छा ठीक है, शब्बी ने अपनी नागवारी पर काबू पाते हुए कहा था। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। जन्नत बेगम ने फ़ोन बंद कर दिया था। शब्बी ने फ़ोन जेब में रखते हुए बेजारी से नफ़ी में सर हिलाया था। कभी कभी जन्नत बेगम अपने अहकामात से इसे ज़िच करके रख देती थीं। वो इसी मुताल्लिक सोच रहा था जब यूं ही इसकी नज़र कॉरिडोर के किनारे पर पड़ी। एनिया की मईत में हवास बाख्ता सी सरवत आ रही थीं। इनका बस न चलता था कि उड़कर यहाँ तक पहुँच जाएं। शब्बी दीवार से टेक लगाए खड़ा था। इन्हें आता देख कर वो सीधा हुआ, लेकिन सरवत इस पर नज़रें डाले बगैर कमरे में चली गई थीं। शब्बी के दिल में हूक सी उठी। गैर इरादी तौर पर वो चाहता था कि कम से कम सरवत इसके सर पर हाथ ही फेर दें, लेकिन इनके अंदाज में सिर्फ वलीद के लिए फ़िक्रमंदी थी, सिर्फ उसके लिए आंसू थे। हर बार की तरह इस बार भी वलीद इसे खुद से ज़्यादा खुशकिस्मत महसूस हो रहा था और इस बात ने इसके दिल में पहले से मौजूद हसरतों को और बढ़ा दिया था। जलाल ने फिलफौरी शब्बी को कॉल की थी। तुम कहाँ हो शब्बी, वापस कब तक आना है? उसने लजाजत से पूछा था। क्या क़यामत आ गई है भाई? शब्बी झुंझला गया। अभी बीजान का फ़ोन आया था, वो भी यही पूछ रही थी। अच्छा, बीजान ने भी तुम्हें कॉल की थी? जलाल कुछ हैरान हुआ। हैरत है, बाद में हैरान हो लेना, पहले मुझे बता दो आखिर मामला क्या है। नहीं, फ़ोन पर बताने वाली बात नहीं है, तुम वापस आ जाओ तभी बात होगी। कितनी देर में पहुंच जाओगे? जलाल ने बता कर पूछा। मेरा आज वापसी का इरादा नहीं है, लेकिन बीजान का ऑर्डर है कि आज ही वापस आऊं। शब्बी का अंदाज उकताहट आमेज़ था। लेकिन तुम तो आज ही वापस किसी के इरादे से गए थे, मेरा ख्याल था अब तक तो वापसी के लिए निकल भी गए होगे।
हाँ, इरादा तो खैर यही था कि आज ही वापस आऊँगा, लेकिन यहाँ एक मसला हो गया था। उसने मुख्तसर लफ्ज़ों में वलीद के मुतालिक इसे बता दिया। जब तक पुलिस इंक्वायरी मुकम्मल नहीं कर लेती, मेरा निकलना मुश्किल है। आई विटनेस के तौर पर मेरा बयान लिया जाएगा और ये बात मैं बीजान को भी नहीं बता सकता कि वापसी क्यों नहीं आ रहा। वो तो सुनते ही क़यामत खड़ी कर देंगी कि मैं अम्मी की फैमिली के साथ हूँ। उसने झिझकते हुए कहा था, कोई और वक्त होता तो यकीनन जलाल इसके मुंह से सरवत के लिए अम्मी का लफ्ज़ सुनकर खुश होता, लेकिन इस वक्त तो वो खुद उलझा हुआ था। हाँ, तुम्हारा वहाँ रहना ज़रूरी है, लेकिन शब्बी मुझे भी यहाँ तुम्हारी ज़रूरत है। तुम किसी भी तरह वापस आने की कोशिश करो। आखिर हुआ क्या है? बीजान की तो खैर अपनी बात मनवाने की आदत है, तुम्हें क्या मुसीबत पड़ी है? जलाल ने हकीकत हाल से आगाह करने से पहले एक गहरी सांस ली थी। तुमने बताया था कि बीजान मावा को सज़ा देने का इरादा रखती हैं, लेकिन ये नहीं बताया था कि वो क्या प्लानिंग कर रही हैं और मेरे तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो मावा को कैद करके रखेंगी। क्या मतलब? शब्बी उलझा। यार बीजान ने मावा को पिछली कोठरी में बंद करवा दिया था, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए। वो तो मुझे तस्नीम ने खबर दी और मैंने बरवक्त मावा को वहाँ से निकाल लिया, वरना बीजान ने तो कानो कान खबर न होने देनी थी कि मावा को ज़मीन निगल गई या आसमान खा गया। तो ये कौन सी नई बात है? बीजान हमेशा से मुलाजमीन को सज़ा देने के लिए वहाँ कैद करवाती रही हैं। शबी ने गहरी सांस भरते हुए कहा था। गलत तरीक़ेकार तो वो भी था, लेकिन हम में से किसी ने भी कभी इनको इनकी गलती का एहसास दिलाने की कोशिश नहीं की। सबने आंखें और कान बंद रखे कि जो हो रहा है, जैसे हो रहा है, इसे वैसे चलने दें। जलाल के ये एतराज़ात नई नहीं थे, वो अक्सर इस तरह की बात किया करता था। यह अलग बात है कि शबी ने कभी इसकी बातों पर कोई ख़ास ध्यान नहीं दिया। वो जन्नत बेगम का सबसे बड़ा हिमायती था, लेकिन आज इसे जाने क्यों जन्नत बेगम की ज़्यादतियों का एहसास हो रहा था। शायद सरवत को वहलाना वलीद की तरफ बढ़ता देख कर इसके अंदर की महरूमियाँ जाग उठी थीं और इसे हर इंसान के अमल में बुराइयाँ नज़र आने लगी थीं। ठीक कह रहे हो, फिर मावा और फिर मुलाजमीन और मावा की हैसियत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बीजान को हरगिज़ ऐसा नहीं करना चाहिए। बात हैसियत की नहीं, इंसानियत की है। जलाल ने कहा। बहरहाल तुम आ जाओ, बीजान को सिर्फ तुम हैंडल कर सकते हो। मेरे लिए ये काम बहुत मुश्किल है और फिर पता नहीं वो मावा के बारे में क्या सोच बैठी हैं। इन्होंने इसे नुकसान पहुंचाया तो मैं ज़िंदा नहीं रह सकूंगा शब्बी। अच्छा अच्छा, फिल्मी हीरोज़ की तरह ज़्यादा इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है। मावा उस वक्त कहाँ है? शब्बी ने इसे लताड़ते हुए पूछा था। मैंने इसे तुम्हारे कमरे में छिपाया है। बीजान तो यही समझ रही हैं कि वो कोठरी में है। इन्होंने तस्नीम को धमका कर मावा को वहाँ बंद करवाया था, लेकिन तस्नीम ने मुझे बता दिया। अगर बीजान को अभी इत्तला मिली कि मावा वहाँ नहीं है तो वो क़यामत उठा देंगी। इसीलिए मैं चाहता हूँ तुम आ जाओ। इनके गुस्से को काबू करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है।
अच्छा ठीक है, मैं आने की कोशिश करता हूँ। शब्बी ने नाचार हामी भर ली। शब्बी ने पुलिस एहलकार को आता देखकर फ़ोन बंद कर दिया था। इन्होंने आते ही रस्मी इंक्वायरी शुरू कर दी थी। दानिया हसन के चूँकि यहाँ मौजूदगी ज़रूरी थी, सो इन्हें भी अंदर से बुलवा लिया गया था। रस्मी बातचीत के बाद पुलिस अहल, पुलिस के एहलकारों ने शब्बी को जाने की इजाज़त दे दी थी, लेकिन दानिया हसन इस मामले में कुछ तज़ब्ज़ुब का शिकार थे। शब्बी ने इस बात को साफ महसूस किया था। तभी जब दानियाल हसन ने अफसर से अकेले में बात करना चाही तो इसकी पेशानी पर बल पड़ गए थे। दानियाल साहब को आपसे मुतालिक कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं मिस्टर शब्बी, इसलिए वो चाहते हैं जब तक इनके बेटे पर हमला करने वाले असल अफराद का पता ना चल जाए आपको शहर से बाहर जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ऑफिसर ने चंद मिनट बाद कहा था। शब्बी का गुस्सा उदू कर आया था। What rubbish! आखिर इस बात से दानियाल साहब साबित क्या करना चाह रहे हैं? क्या इनका ख्याल है मैंने इनके बेटे को ज़ख्मी किया है? उसने तैश भरे लहजे में पूछा था। वो आपके बारे में शकूक का शिकार हैं, लिहाजा जब तक असल मुजरिमों का पता नहीं चल जाता आप आउट ऑफ स्टेशन नहीं जा सकते। देखिए, मेरा जाना बहुत ज़रूरी है, शब्बी ने कदरे तहम्मुल से कहा था। सॉरी, इस मामले में हम कुछ नहीं कर सकते। जब तक मुद्दई मुतमईन नहीं हो जाता आपको परमिशन नहीं दी जा सकती। शब्दी की शब्बी की उकताहट में इजाफ़ा हुआ था, लेकिन इसने एक लंबी बहस में पड़ना मुनासिब न समझा, मगर इसके गुस्से में हरासा इजाफ़ा हो हो रहा था। अपनी तमाम तर लाताल्लुकी के बावजूद वो वलीद को न सिर्फ हॉस्पिटल ले आया था बल्कि इसका ख़याल भी रखा था। इसके बावजूद इस पर शक किया जा रहा था जैसे इसने ही वलीद को नुकसान पहुँचाया हो। ठीक है, मैं दानियाल साहब से ख़ुद बात कर लेता हूँ, उसने कहा और कमरे की तरफ बढ़ गया। दरवाज़ा नीम वार था। शब्बी ने दस्तक देने के लिए हाथ उठाया ही था कि अंदर से आती आवाज़ों ने इसका हाथ रोक लिया। गो कि ये बहुत मायूब बात थी, लेकिन वो कान लगा कर सुनने लगा क्योंकि अंदर इसी का जिक्र हो रहा था। शब्बी मुस्तकीम भट्टी का बेटा है। वो भला मेरी या मेरे बेटे की भलाई क्यों चाहेगा? दानिया हसन की आवाज़ तैश से भरी थी। अगर वो आपकी या आपके बेटे की भलाई ना चाहता तो वलीद को हॉस्पिटल क्यों लेकर आता? सरवत की आवाज़ भी तेज़ थी। मम्मी ठीक कह रही हैं डैडी, जिस वक्त मुझे हॉस्पिटल लेकर आए मैं होश में नहीं था, लेकिन मैं जानता हूँ इस सब में शबी भाई का कोई हाथ नहीं है। वलीद की निढाल आवाज़ से इसे सुनाई दी। फिरोज़ और इब्तिहाज फिरोज़ और इब्तिहाज से कुछ अरसे पहले ही मेरी दोस्ती हुई थी और वो लोग पैसे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। बीस हज़ार छीनने के लिए मुझे कत्ल भी कर सकते हैं।
इसमें शबी भाई का कोई कसूर नहीं। वलीद मुस्तकिल इसकी तरफदारी कर रहा था। तुम खामोश रहो वलीद, अभी बच्चे हो, इस ख़ानदान की फितरत से वाकिफ़ नहीं हो, घटिया और एहसान फरामोश। तानिया हसन की बात ने जैसे इसे बेकाबू ही कर दिया था। आपको बोलते हुए एहतियात करनी चाहिए। वो एक झटके से अंदर दाखिल हुआ था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि छुपकर हमारी बातें सुनो? दानिया हसन भड़क उठे थे, सरवत भी परेशान हो गई थी। मुझे छुपकर आपकी बातें सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी बातें सारा हॉस्पिटल सुन रहा है, शबी ने भी साबका अंदाज में कहा था। गलती तुम्हारी नहीं है, उस ख़ानदान की है जिससे तुम ताल्लुक़ रखते हो, उस तरबियत की है जो तुम्हें मिली है। तुम और तुम्हारा बाप, मेरे बाप को बीच में मत लाएं। शबी ने बमुश्किल अपना गुस्से गुस्सा काबू किया हुआ था, लेकिन उसने गुर्रा कर कहा था। सरवत, इससे कहो यहाँ से चला जाए वरना मैं न जाने क्या कर बैठूं। तुम जाओ शब्बी, सरवत ने मिन्नत भरे लहजे में कहा था। आप मुझसे जाने के लिए कह रही हैं, जबकि मैं कोई इख्तिलाफी बात भी नहीं कर रहा, शब्बी ने सदमे से कहा था। तुम चले जाओ, तुम्हारी यहाँ मौजूदगी मेरा घर ख़राब कर देगी, सरवत रोने लगी थी। कौन सा घर मम्मी? एनिया ने कहा था। वो घर जिसकी बुनियादें इतनी कमज़ोर हैं कि अट्ठारह साल बाद भी आपको इसके ढह जाने का खदशा रहता है। तुम खामोश रहो एनिया, दानियाल हसन गुर्राए थे, और तुम अगर अभी नहीं गए तो मैं सरवत को तलाक दे दूंगा। डैडी, वलीद और एनिया एक साथ हरासा हुए थे। ये हैसियत है आपकी इस आदमी के नज़दीक? शब्बी ने सरवत को देखा था। बहुत इसका रोब सह लिया। आप चले मेरे साथ। तुम जाओ शब्बी, सरवत रो रही थी। नहीं, मैं आपको लेकर जाऊंगा। और उसने सरवत का हाथ पकड़कर बाकायदा इन्हें साथ घसीटने की कोशिश की थी। तुम जाओ शब्बी, सरवत मुस्तकिल रो रही थी। नहीं, आप चलें। शब्बी, मैं मैं इस जलील आदमी के साथ आपको नहीं रहने दूंगा। वो इन्हें साथ लिए जाना चाहता था, लेकिन इसी पर सरवत का हाथ उठा और इसके चेहरे पर नकूश हो गया, नक्श हो गया। शब्बी गाल पर हाथ रखे हक्का बक्का इन्हें देख रहा था। ना सिर्फ वो बल्कि सबका यही हाल था। शब्बी आ गया था और जन्नत बेगम वाकई गुस्से में थी। न सिर्फ जलाल इनके गुस्से से परेशान था, बल्कि मुस्तकीम और मंसूर भट्टी को भी फिक्र लाहक थी। सब इन्हें अपने इरादों से बाज रखने की अपनी सी कोशिश कर चुके थे, लेकिन जन्नत बेगम की एक ही रट थी, जब तक इस लड़की को सज़ा नहीं दूंगी मुझे सुकून नहीं आएगा। हिम्मत कैसे हुई इन माँ बेटी की कि मुझ पर उंगली उठाएं। ठीक है, फिर जो आपका दिल चाहे वो करें, शब्बी ने चिढ़ कर कहा था। वो माँ से थप्पड़ खा कर आया था, अगले पिछले सारे ज़ख्म हरे हो गए थे। इन्होंने इस शख्स के लिए इसे थप्पड़ मारा था जिससे वो सारी ज़िंदगी खार खाता आया था। पहली बार माँ के लिए दिल में दबी मोहब्बत ने जोश मारा था और पहली ही बार उसने मुंह की खाई थी। तज़हीक का शदीद तरीन एहसास रगों में बहने लगा था।
ज़िंदगी में हर नेमत से नवाजे जाने के बावजूद खुद तरसी जो सारी ज़िंदगी उसके साथ रही, उस वक्त और भी ज़ोर आवर हो गई थी। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी कि कोई और मेरा साथ दे ना दे, तुम ज़रूर मेरा साथ दोगे। जन्नत बेगम ने फ़ख्रिया नज़रों से इसे देखा था। किसी ने भी इस बात पर तबसरा की ज़रूरत महसूस नहीं की कि हत्ता कि ख़ुद शब्बी ने भी नहीं। वो तो बेजारी से नाक से मक्खी उड़ाकर फ़ारिग हो बैठा था। सिर्फ जलाल था जो हरासा हुआ, लेकिन जन्नत बेगम के अगले मुतालबे ने तकरीबन सबको ही हक्का बक्का कर दिया था। मंसूर, तुम शाम तक किसी निकाह ख्वाह का इंतज़ाम कर लो। मैं चाहती हूँ आज रात तक मावा का निकाह शब्बी से करा दिया जाए। जितने सुकून से जन्नत बेगम ने ये बात कही थी, इतने ही सबको झटका शदीद लगा था। क, क, क्या कह रही हैं आप बीजान? शब्बी ने सबसे पहले ज़बान खोली थी। इसके अंदाज में ये बेयकीनी थी और नापसंदीदगी भी। हाँ, मावा को हवेली में रखने का एक यही वाहिद रास्ता है। इसे भी सज़ा मिलेगी और इसकी माँ को भी। शब्बी ने फर्दन फर्द सबकी तरफ देखा और इस पर इंकशाफ हुआ कि इस नए मुतालबे से सिर्फ वो नावाकिफ़ था या जलाल, जिसका जिसका इस बात पर बाकायदा मुंह ही खुल गया था। शब्बी का दिल चाहा खींच कर इसे एक थप्पड़ रसीद करे, जिसमें बस इतना ही हौसला था कि छुप छुपा कर निकाह कर सके। इस निकाह को डिफेंड करने का हौसला बिल्कुल नहीं था। लेकिन अगले ही लम्हे वो हैरान रह गया जब जलाल ने मजबूत लहजे में नुक्ता एतराज़ उठाया। ये आप मावा को सज़ा देंगी या शब्बी को? और इससे होगा भी क्या? मैं तो यही नहीं समझ पा रहा। इसका लहजा तेज़ था। तुम खामोश रहो जलाल, जन्नत बेगम ने डपट कर कहा था, क्योंकि बहरहाल इसका इस तरह अचानक बोलना खुद इनके लिए भी बाइस हैरानी था। मैं खामोश नहीं रहूँगा बीजान, जलाल ने कहा। आखिर आप दूसरों की ज़िंदगियों का फ़ैसला इतनी आसानी से किस तरह कर लेती हैं, ये सोचे बगैर कि आपके फ़ैसलों का इन पर क्या असर पड़ेगा। तुम्हें किसने इजाज़त दी कि मेरे मामलात में दखल दो? जन्नत बेगम का गुस्सा और शदीद हुआ था। आपने इजाज़त दी हो या नहीं, लेकिन इस मामले से आप मुझे किसी तरह अलग नहीं कर सकती, क्योंकि जलाल ने पल भर का तवक्कुफ़ किया था और लिहाजा भर के लिए ही शब्बी की जानिब देखा। क्योंकि मावा मेरी मनकूहा है और मैं किसी कीमत पर इससे दस्तबरदार नहीं होऊंगा। उसने जैसे ताबूत में आखिरी कील ठोक दी थी। फैज़ान से तौकीर साहब ने हॉस्पिटल चलने के लिए कहा था। वो तज़ब्ज़ुब में पड़ गए। दिल से तो खैर राज़ी थे, लेकिन कोई कोई तो बात थी जो इनकी मर्ज़ी के रास्ते में भी हायल होती थी।
मेरा नहीं ख्याल कि मेरा वहाँ जाना मुनासिब है। दानियाल भाई का कुछ पता नहीं, अगर हॉस्पिटल में ही मुझसे मिसबिहेव शुरू कर दी तो शायद मैं भी अपना गुस्सा कंट्रोल ना कर सकूँ। यार तुम कोई नफ्सियाती मरीज़ थोड़ी हो कि ख़ुद पर काबू ही ना कर सको। तौकीर साहब ने झुंझला कर कहा था। ऐसी बात दानियाल कहता तो चलो मैं मान भी लेता कि गुजारे माह गुजरे माह साल ने इसे किसी हद तक नफ्सियाती मरीज़ बना ही दिया। जो इंसान किसी एक ही बात को लकीर बनाकर ज़िंदगी भर पीटता रहे, वो इसकी नफ्सियाती बिगाड़ की निशानी नहीं तो और क्या है। दानियाल ऐसा ही है, कभी अपनी ज़िंदगी को पुरसुकून बनाने की इसने कोशिश ही नहीं की। वरना सरवत भाभी की पहली शादी को नज़रअंदाज करना क्या मुश्किल था, वो भी इस सूरत में जबकि पहली शादी की कोई निशानी भी इनके पास नहीं थी। मैं दानियाल की ज़िंदगी के हालात से वाकिफ़ रहा हूँ। इसी के तवस्सुत से सरवत भाभी पर जो कुछ गुज़रा इससे आगाह हूँ। इतनी बड़ी बातें नहीं थी जितनी दानियाल गिरदानता रहा। छोटी छोटी बातों का वावेला किया जाए तो वो बड़ी बन जाती हैं। तौकीर साहब ने गहरी सांस भरकर इसे देखा था। इन सब बातों के बावजूद एनिया अच्छी लड़की है, शायद तुम्हें इससे बेहतर शरीक हयात ना मिल सके। फैज़ान ने चौंक कर इन्हें देखा। मैं समझ न समझा नहीं तौकीर भाई। तौकीर साहब हंस दिए। इससे ज़्यादा वाज़ेह अल्फाज में बात नहीं समझाई जा सकती। तुम अच्छे खासे ज़हीन आदमी हो, नासमझी का मुज़ाहिरा करो तो बात दूसरी है। मेरा मशवरा यही है कि तुम्हें एनिया के बारे में संजीदगी से सोचना चाहिए। वलीद ने अपने बचपने में गो के एक नामाकूल बात की थी, लेकिन मेरा ख़याल है इससे माकूल बात और कोई नहीं हो सकती। तुम इस बारे में सोचो, दूसरी सूरत में मैं ख़ुद फ़याज़ से बात करूँगा। एनिया में ऐसी कोई बात नहीं कि बेवजह इसे नज़रअंदाज किया जाए। तुम जैसे नालायक से लव मैरिज की तवक्को ही फ़ज़ूल है, इसलिए अरेंज मैरिज ही सही, वरना तुम तो सारी ज़िंदगी छड़े ही फिरते रहोगे। तौकीर साहब का अंदाज़ कुछ ऐसा था कि फैज़ान को बेसाख्ता हंसी आ गई। हंस रहे हो, इसका मतलब राज़ी हो। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है, फैज़ान ने खुशदिली से कहा था। तो क्या इसका मतलब इनकार है? खैर ऐसी भी बात नहीं है, इस बार फैज़ान ने कहकहे लगाते हुए कहा था। तौकीर साहब के चेहरे पर भी दबी दबी मुस्कुराहट थी, जिसे सब समझ रहे हों। मुझे थोड़ा वक्त दें तौकीर भाई, ज़िंदगी के मामलात इतनी जल्दी कैसे तय किए जा सकते हैं। खुदा को मानो यार, अपनी उम्र देखो और अपने इरादे सुनो। तुम्हारी उम्र के लड़के अपने बच्चों को हाई स्कूल भेजने की तैयारियां कर रहे हैं और तुम शादी का फ़ैसला ही नहीं कर पा रहे। अब इतना भी उम्र रसीदा नहीं हूँ मैं, फैज़ान ने जल कर कहा था। तौकीर साहब खूब दिल खोल कर हंसे, फिर बोले, जो भी फ़ैसला करो खूब सोच समझ कर करना। हॉस्पिटल चलते हो? मैं ज़रा वलीद की खैरियत मालूम करना चाह रहा हूँ। इन्होंने पूछा। जी मैं भी चलता हूँ, आप गाड़ी स्टार्ट करें, मैं ये बर्तन ज़रा किचन में रख कर आ रहा हूँ। तौकीर साहब सर हिलाकर बाहर की जानिब बढ़ गए। फैज़ान किचन में आ गए।
क्योंकि मावा मेरी मनकूहा है और मैं किसी कीमत पर इससे दस्तबरदार नहीं होऊंगा। जलाल की आवाज़ सारे कमरे में गूंजी थी और सब कुछ जैसे सांप सूंघ गया था। जन्नत बेगम हक्का बक्का इसकी शक्ल देख रही थी। क्या बकवास कर रहे हो तुम? फिर इन्होंने ही इस खामोशी को तोड़ा था। ये बकवास नहीं है बीजान, हकीकत है कि मैं मावा से निकाह कर चुका हूँ। तो तुम हो वो जिसने इस छटाक भर की लड़की को मेरे मुकाबले खड़ा किया और इसे हवेली लेकर आए। जन्नत बेगम की बेयकीनी किसी तरह ना जाती थी। ऐसी बात नहीं है बीजान, जलाल ने एहतराम से कहा था, मुबादा इसके बोलने की गुस्ताखी ना समझ लिया जाए। जिस वक्त मैंने मावा से निकाह किया, हम दोनों ही नहीं जानते थे कि माजी की कोई कड़ी हम दोनों से जुड़ती है। हम हम एक दूसरे को पसंद करते थे और मैं ये भी जानता था आप पसंद की शादी की इजाज़त नहीं देंगी, इसलिए मैंने खुद फैसला किया कि मुझे शादी कर लेनी चाहिए। अपनी मर्ज़ी कर ही ली है तो अब एक काम और करो, अपना बोरिया बिस्तर समेटो और हवेली से दफ़ा हो जाओ। जन्नत बेगम गुस्से में जैसे पागल ही हो गई थी। ये बात नाकाबिले बर्दाश्त थी कि पोते ने इतना बड़ा फैसला इनकी मर्ज़ी के बगैर कर लिया। अपनी मर्ज़ी से शादी करना कोई गुनाह तो नहीं है बीजान, शब्बी ने भी ज़बान खोली थी। तुम खामोश रहो शब्बी, और कोई इस मामले में नहीं बोलेगा। आज तक इस हवेली में किसी परिंदे ने मेरी मर्ज़ी के बगैर पर नहीं मारा और इसकी इतनी हिम्मत कि शादी करके बैठ गया। इसमें इतनी अकल भी नहीं है कि ये समझ सकता वो लड़की इसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रही है। आखिर आपको एतराज़ किस बात पर है, जलाल के निकाह पर या आपकी मर्ज़ी के बगैर निकाह पर? शब्बी ने चिढ़ कर पूछा था। हर बात पर। गुस्सा मत करें बीजान, इतनी बड़ी बात नहीं है ये। तुम खामोश क्यों नहीं हो जाते शब्बी? और तुम, इन्होंने जलाल की तरफ देखा, तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, या तो हवेली छोड़ दो या अभी के अभी इस लड़की को तलाक दे दो। गो के जलाल का इंकशाफ सभी के लिए हैरान कुन था, लेकिन जन्नत बेगम के इस मुतालबे पर सभी हक्का बक्का रह गए। अम्मा, आप बेकार की ज़िद कर रही हैं, मुस्तकीम ने कहा था। जिसे मेरी ज़िद बेकार लग रही है वो भी इन दोनों के साथ दफ़ा हो जाए। खुदा के लिए बीजान हर मामले में बच्चों की तरह रिएक्ट करना छोड़ दें, शब्बी ने कहा। जलाल तो इस निकाह के लिए राज़ी भी नहीं था। मैंने ही इसे फोर्स किया था कि बीजान को अपने बच्चों की खुशियाँ अजीज़ हैं, वो एतराज़ नहीं करेंगी। उसने हवा में तीर चलाया था। जन्नत बेगम के लिए एक और धचका। तो गोया तुम भी शामिल थे इस निकाह में? जी, मैं भी शामिल था और अब आप ये नाहक ज़िद छोड़ दें। सारी ज़िंदगी अपनी मनमानी करने का ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि आपका हर फैसला दुरुस्त तस्लीम किया जाए। वो भी अगला पिछला हिसाब आज ही बेबाक करने को तैयार बैठा था।
तुम मेरे फैसलों को गलत करार दे रहे हो। इससे पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि मेरा शब्बी मेरे किसी फैसले को गलत करार दे। जन्नत बेगम की आवाज़ सदमे से चूर थी। इसलिए क्योंकि आज तक मैं आपके दिमाग से सोचता रहा हूँ। मैंने वही देखा जो आप मुझे दिखाती रहीं, वही बोलता रहा जो आपकी ज़बान से निकलता था। मैंने कभी अपनी अकल तो इस्तेमाल ही नहीं की कि बीजान, जो आपने कहा वो सच मान लिया, जो आपका हुक्म हुआ इसको बजा लिया। आपकी हाँ में हाँ मिलाते मैंने कभी सोचा ही नहीं कि मैं कितने लोगों को हर्ट कर रहा हूँ। इसे ना जाने कौन कौन से पछतावे सता रहे थे। अपनी अगली पिछली सारी गलतियाँ याद आने लगी थीं। मैं जैसी भी हूँ ठीक हूँ, जन्नत बेगम ने गुस्से से कहा था। ये तय है कि जलाल को इस हवेली से जाना होगा और जिसे मेरे इस फैसले पर एतराज़ है वो भी इसके साथ जा सकता है। बीजान, आप गुस्सा ना करें, जलाल ने कहना चाहा। खबरदार जो तुमने दोबारा मुझे बीजान कहा, कोई रिश्ता नहीं है तुम्हारा हमसे। जन्नत बेगम का गुस्सा बजा सही, लेकिन गैर मामूली ज़रूर था। शबी मुताजिब सा होकर इन्हें देखता रहा। वो तो हमेशा इसी तरह रिएक्ट करती थीं, फिर आज ही इसे अजीब क्यों लग रहा था? बीजान प्लीज़, तुम भी खामोश रहो शबी, मेरे फैसलों को गलत समझते हो तो तुम भी इन दोनों के साथ चले जाओ। जन्नत बेगम का पुरतैश लहजा इसे सुलगा गया था। ठीक है, आप यही चाहती हैं तो मैं भी चला जाता हूँ। वो भी इनका पोता था और गुस्से में इनसे दो हाथ आगे था, उसने साबित किया। शब्बी, जलाल ने कहना चाहा, लेकिन शब्बी ने हाथ उठाकर इसे बोलने से रोक दिया। पागल मत बनो शब्बी, अम्मा इस वक्त गुस्से में है, इन्हें नहीं पता वो क्या कह रही हैं। मैं तुम्हारे जाने का दुख होगा इन्हें, मुस्तकीम भट्टी ने दबी आवाज़ में कहा था। मुझे कोई दुख नहीं होगा, जब ये दोनों मेरी मर्ज़ी के बगैर फैसले कर सकते हैं तो फिर अपनी ज़िंदगी खुद जिएं, जन्नत बेगम ने गुस्से से कहा था। सुन लिया आपने, इन्हें किसी की कोई परवाह नहीं है, शब्बी ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा था। बारी बारी सबको निकालने से बेहतर है आप सबको एक ही बार इस हवेली से निकाल दें, क्योंकि आज नहीं तो कल सब आपको आपकी गलत फैसलों की वजह से छोड़ ही देंगे। तुम ठीक कहते हो, मैंने बहुत गलत फैसले किए हैं। जन्नत बेगम का अंदाज अजीब था और सबसे गलत फैसला तन्वी को तुमसे मंसूब करना था। मैं अब मैं अब अपने इस फैसले को दुरुस्त करना चाहती हूँ। तुम इस हवेली से दफ़ा हो जाओ और तन्वी का नाम भी अपनी ज़बान पर मत लाना। अम्मा, खुदा का वास्ता है, इस मामूली सी बात को अना का मसला ना बनाए, मंसूर भट्टी ने मिन्नत भरे अंदाज में कहा था। किसी भूल में मत रहें, तन्वी से मैं किसी कीमत पर दस्तबरदार नहीं होऊंगा। इसका अंदाज चैलेंजिंग था। जन्नत बेगम का गुस्सा शदीद होने में लम्हा भी ना लगा।
ये तो तुम्हें वक्त बताएगा। जन्नत बेगम ने रुख बदल लिया। ये इस बात का इशारा था कि तुम्हें अब दफ़ा हो जाना चाहिए। चलो जलाल, वो दोनों आगे पीछे बाहर निकल गए थे। दानियाल हसन फैज़ान के खदशात के बरक्स बड़ी खुशदिली से मिले थे। इन्होंने फैज़ान से अपने रवैये की माफ़ी भी मांगी थी, जिसे फैज़ान ने बड़े दिल के साथ कबूल कर लिया था। वली से मुलाकात हुई तो वो भी अलग शर्मिंदा दिखाई देता था। इसे थोड़ी देर में डिस्चार्ज किया जाना था। तौकीर साहब के इस्तफ़सार पर दानियाल हसन ने बताया कि एनिया और सरवत घर जा चुकी हैं। फैज़ान को मायूसी हुई। लाशऊरी तौर पर वो इससे मिलना चाहते थे, इसे देखना चाहते थे। तौकीर भाई, जिस वक्त वो दोनों वापसी का कसद कर रहे थे, फैज़ान ने सोच समझ कर कहना शुरू किया। आप ठीक कह रहे थे, मुझे एनिया से अच्छी शरीक हयात नहीं मिल सकती। इनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। अकल वाली बात देर से समझते हो तुम। तौकीर साहब इस बात का माफ़ी ज़मीर समझते हुए शरारत से बोले थे। दानियाल भाई से आप और फयाज भाई बात करेंगे या मुझे खुद ही? अब इतना भी अपना बुज़ुर्ग बनने की ज़रूरत नहीं है, तौकीर साहब ने खुशगवारियत से डपट कर कहा था। तुम्हारा रिश्ता तय करने के लिए तुम्हारे बुज़ुर्ग अभी ज़िंदा हैं। फयाज और दानियाल से मैं खुद ही बात कर लूँगा। हाँ, अलबत्ता एनिया से खुद बात करना चाहो तो इसकी इजाज़त है। तौकीर साहब के अंदाज पर फैज़ान के चेहरे पर झिपती हुई सी मुस्कुराहट आ गई थी, जबकि तौकीर साहब दिल खोल कर हंस दिए थे। तन्वी, जी बीजान, तुम जानती हो ना तुम्हारे माँ बाप के बाद मैंने ही तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है। जी, और ये भी कि तुम्हारे ददियाल वाले तुम्हें रखने को तैयार नहीं थे। इनका ख्याल था तुम्हारी पैदाइश इनके घराने के लिए मनहूस साबित हुई है। ऐसे में मैंने न सिर्फ इन सब की ज़बानें बंद करवाई थीं, बल्कि तुम्हें अपने पास रखकर ये भी साबित किया कि इनकी बातें बेबुनियाद हैं। जी, मुझे सब याद है। आप वक्तफ़न वक्तन बताती रही हैं मुझे। मैंने तुम्हें अपनी नवासी नहीं बल्कि बेटी समझा है। तुम मुझे ज़रीन से भी ज़्यादा अजीज़ हो। जी हाँ, मैं ये भी जानती हूँ। तुम और शब्बीर मुझे इतने अजीज़ हो, तभी मैंने तुम दोनों को एक दूसरे से मंसूब किया था कि तुम मुझसे कहीं दूर ना जाओ, हमेशा मेरे पास रहो, मेरी आंखों के सामने। तन्वी के पास इनके इस सवाल का जवाब नहीं था, ये तो इनके दिल के ख्यालात थे। वो क्या कहती सो खामोश रही, लेकिन अब शब्बीर तुम्हें मुझसे दूर ले जाना चाहता है, इतनी दूर कि शायद मैं तुम्हें दोबारा देख भी ना सकूं। तन्वी ने चौंक कर जन्नत बेगम को देखा था। वो मेरी बात नहीं मान रहा। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो ऐसा भी कर सकता है। आखिर बात क्या है बीजा? तन्वी ने परेशान होकर पूछा था। इस बात को छोड़ दो, असल मामला ये है कि मैंने तुम्हारा और शब्बीर का रिश्ता ख़त्म कर दिया है। ओह, तन्वी के दिल को धक्का सा लगा था। इस ताल्लुक में तुम्हें कोई दिलचस्पी थी ना शब्बीर को। ये रिश्ता मेरी मर्जी से जुड़ा था, मेरी मर्जी से ही ख़त्म हो रहा है। उम्मीद करती हूँ तुम्हें कोई एतराज़ नहीं होगा, क्योंकि मैं ठीक कह रही हूँ ना।
तन्वी के पास अल्फाज ख़त्म हो चुके थे, सिर्फ अल्फाज ही नहीं, इसका तो दिल भी खाली हो चुका था। जन्नत बेगम के रोब से निढाल गर्दन असबात में हिल रही, हिल गई। देखो तन्वी, मुझे ज़रा भी उम्मीद होती कि शब्बी तुम्हें खुश रखेगा, तुम्हारा ख्याल करेगा, तो मैं ये रिश्ता कभी ख़त्म ना करती। शब्बी ने दरअसल मेरी हर उम्मीद पर पानी फेर दिया है। मेरा ख्याल था मेरी तरबियत इसे एक कामयाब और मुकम्मल शख्सियत बनाएगी, लेकिन अपनी माँ के गैर ज़िम्मेदाराना रविश ने इसे मुकम्मल तौर पर नफ्सियाती मरीज़ बना दिया है। मुझे पहले भी इसकी ज़हनी हालत का अंदाज़ा था, लेकिन मेरा ख्याल था वो ठीक हो जाएगा, लेकिन अब मैं मायूस हो चुकी हूँ। मुझे ये भी फ़िक्र है कि कहीं वो तुम्हें कोई नुकसान ना पहुँचा दे। जन्नत बेगम ने बड़ी समझदारी से इसके गिर्द जाल बन दिया था। वो पहले ही इसके असर में थी, ये किससे मुमकिन था अब इसकी बातों पर ईमान ना लाती। वो हवेली छोड़कर जा रहा है, तुम्हें भी साथ ले जाने की जिद कर रहा है। तुम खुद सोचो, शब्बी अगर हक पर होता तो क्या मैं इसका साथ न देती? जबकि आज तक मैंने ही इसे सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया है। फिर मुस्तकीम क्या इसे अकेला छोड़ सकता है? नहीं ना, तो मैंने और मुस्तकीम ने सोचा है तुम्हें इसके साथ ना जाने दिया जाए। वो तुम्हें साथ ले जाएगा और ज़बरदस्ती निकाह करेगा। हमें ये मंजूर नहीं है। तुम अकल वाले हो, अपनी ज़िंदगी का फैसला करने का इख्तियार रखती हो। तुम समझ रही हो ना तुम्हें अब क्या करना है? मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ तन्वी, और तुम मुझे ज़रीन से भी बढ़कर अजीज़ हो। जन्नत बेगम ने अपनी मर्ज़ी की गेंद इसके कोर्ट में डाल दी थी। तन्वी का झुका हुआ सर हौले से हिल गया। तुम बहुत जल्दबाजी से काम ले रहे हो, जलाल ने शब्बी को अपना सामान पैक करता देखकर परेशानी और बेजारी से कहा था। मेरी खातिर बी जान से झगड़ा करने की क्या ज़रूरत थी? ज़रूरत थी, वो गलत बात कर रही थी, शब्बी ने मसरूफियत भरे अंदाज में कहा था। मावा जो एक तरफ खामोशी से बैठी इन दोनों को देख रही थी, उसने बेजारी से दाहिनी टांग बाएं पर मुंतकिल की थी और बाजू सीने पर बांधे थे बांधे हुए मजीद गौर से इन दोनों को देखने लगी थी। वो दोनों जैसे इसकी मौजूदगी को यकसर भुला चुके थे। तो कौन सा इन्होंने आज पहली दफ़ा गलत बात की है? वो हमेशा ऐसी ही करती हैं। कौन सा इन्होंने पहले किसी की परवाह की है? ठीक कह रहे हो, वो हमेशा गलत बात करती हैं और कभी किसी की परवाह नहीं करती, लेकिन आज से पहले मुझे इस बात का इतना एहसास नहीं था। ठीक है, जो होना था हो चुका, बीजान ने सज़ा मुझे दी है, आखिर तुम्हें बहस में कूदने की क्या ज़रूरत थी? हाँ, हो गया जो होना था, अब खामोश रहो और मुझे पैकिंग मुकम्मल करने दो। मैं दोबारा हवेली में कदम रखना नहीं चाहता। अच्छा होगा तुम भी अपना सामान समेट लो।
जलाल ने इसकी तरफ से मायूस होते हुए सर झटका था। क्या तुम दोनों में से कोई मुझे ये बताना पसंद करेगा कि आखिर हुआ क्या है? मावा ने इन दोनों को खामोश होता देख कर बेजारी से कहा था। हाँ क्यों नहीं, बीजान ने हम तीनों को हवेली से निकाल दिया है और इस सारे फसाद की जड़ तुम हो, शब्बी ने बिना किसी की तरफ देखे सर्द लहजे में कहा था। अब तुम खुद को अंडर एस्टिमेट तो ना करो, बेशक फसाद की जड़ मैं हूँ, लेकिन तुम दोनों की बातें सुनकर लगता है कि तुम भी किसी से कम नहीं हो। उधार रखना तो मावा ने सीखा ही नहीं था, सो फौरन हिसाब बराबर किया कर लिया। शब्बी के सूटकेस में शर्ट ठूसते हाथ रुके। उसने उबरू उचका कर मावा को देखा। अगले ही पल गैर मुतवक्के तौर पर इसके चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई थी। ज़बान बहुत चलाती हो तुम, लेकिन चूंकि अब मेरी भाभी बन चुकी हो इसलिए तुम्हारी हर गुस्ताखी माफ़ की। फिर उसने रुए सजन जलाल की तरफ मोड़ा। इसके बावजूद मुझे तुमसे हमदर्दी है जलाल, बस ज़बान बीवी अल्लाह का अजाब होती है। जलाल हंस दिया। मावा बदमज़ा हो गई। तुमने कभी बताया नहीं जलाल, तुम्हारी भाभी को मुस्कुराना भी आता है। साफ झूठ थी, मगर शब्बी और जलाल दोनों ने लुत्फ लिया था। नहीं बताया होगा, लेकिन जलाल ने मुझे ज़रूर बताया है कि तुम तहम्मुल और प्यार से भी बात कर लेती हो। बात तो नाकाबिले यकीन थी, लेकिन चूंकि जलाल कह रहा था तो मैंने यकीन कर लिया। वैसे क्या वाकई तुम जलाल से प्यार से बात करती हो? इसका अंदाज दिलचस्पी लिए हुए था, लेकिन मावा बुरी तरह झीप गई। कोई नहीं जी, इंतहाई मशरकी अंदाज था। जलाल तो मसहूरी रह गया, फिर शब्बी के ठोका देने पर चौंका। पर मजाक एक तरफ, लेकिन अब मैंने तुम्हें भाभी मान ही लिया है तो तुम्हारा भी फ़र्ज़ बनता है कि देवर की कुछ मदद करो। कैसी मदद? हालांकि तन्वी से बात करने में मुझे खुद भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन इस वक्त शायद ये मुनासिब ना हो, इसलिए मैं चाहता हूँ तुम इससे मेरे बिहाफ पर बात करो। पहेलियाँ क्यों बुझा रहे हो? साफ साफ बताओ क्या बात है। मावा भी चिढ़ गई। अभी ऐसा कोई काम मत करो जो बीजान के गुस्से को बढ़ावा दे, जलाल ने तेजी से कहा था। मुझे बीजान के डरावे मत दो जलाल, इन्होंने सबकी जिंदगियां खराब की हैं, मेरे बाप की, मेरी माँ की और ख़ुद मेरी, शब्बी ने नाराज़गी और तासुब से कहा था। तुम्हारी बात अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन कभी कभी मसलहत का दामन थाम लेना चाहिए, चाहे आपकी मर्जी ना हो तब भी। जलाल बिल्कुल ठीक कह रहा है। मुस्तकीम और मंसूर आगे पीछे कमरे में दाखिल हुए थे। इनके अकब में आलिया भी थी और इनका चेहरा गैर मामूली तौर पर दमक रहा था। इनकी निगाहें मावर पर थीं। अभी अम्मा गुस्से में हैं, अगर इन्होंने खुदकुशी की धमकी ना दी होती तो दूसरे पहलुओं पर गौर किया जा सकता था। तुम इनकी ज़िद से वाकिफ़ हो, कुछ उल्टा सीधा कर बैठे तो हम दुनिया को क्या मुंह दिखाएंगे कि खुदा की नाराज़गी अलग सहना पड़ेगी। अभी यही बेहतर है कि तुम तीनों चले जाओ।
कुछ रोज़ तक इनका गुस्सा ठंडा होगा तो हम सब मिलकर इन्हें प्रेशराइज करेंगे, वो जलाल और मावा की शादी को ज़रूर कबूल कर लेंगी। मुस्तकीम का अंदाज़ बड़ा अच्छा था। आपकी खाम ख्याली है बाबा। बीजान का प्रेशराइज हो जाना नामुमकिनात में से है, शब्बी ने कहा था। मुआवजे भी तो होते हैं भाई, ये मंसूर चचा था। शब्बी ने जैसे नाचार कायल होते हुए असबात में सर हिला दिया था। फिर आलिया ने बढ़कर मावा खुद से लपटा लिया। तुम तो मुझे वैसे ही बहुत अजीज़ हो गई थी, अब पता चला कि मेरे जलाल की बीवी हो तो और भी प्यारी हो गई हो। इन्होंने अपनी इन्होंने इसकी पेशानी पर बोसा देते हुए कहा था। फिर मंसूर और मुस्तकीम ने फर्दन फर्दन इसके सर पर हाथ फेरा था। हम नहीं जानते तुम्हारी वालदा को अम्मा पर क्यों शक है, लेकिन सच यही है कि अम्मा ने ना रजब भाई को कत्ल किया और ना करवाया है। बहरहाल हमारी दुआएं तुम्हारे साथ हैं, खुदा तुम दोनों को खुश रखे। आलिया ने अपने हाथ से अंगूठी उतार कर मावा को पहना दी। ये तुम्हारी मुंह दिखाई है। चची प्लीज़ इस तकल्लुफ़ में ना पड़ें, मावा ने कहा। वो अंगूठी नहीं लेना चाहती थी। अरे तकल्लुफ़ कैसा, ये तो रस्म होती है, बल्कि मुझे तो शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि तुमको अपनी पुरानी अंगूठी मुंह दिखाई में दे रही हूँ। अम्मा का मूड ठीक हो जाए तो बाज़ाब्ता तौर पर तुम्हें इस हवेली की बहू बनाएंगे, फिर सारी रस्में होंगी। तन्वी और हरम तुमसे मिलने के लिए बहुत बेचैन है। मावा का सर हिल गया था और जिस वक्त वो जलाल और शब्बी की हमराही में हवेली से निकल रही थी, इसके कंधों पर सबकी मोहब्बतों का बड़ा बोझ था।